सब्सक्राइब कीजिए Study circle Morena के ऑफिशियल चैनल को, साथ में बेल आइकन का निशान प्रेस कर दें ताकि अगली आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन आप लोगों को मिल जाए।
Hello friends, Study circle Morena में आप सभी लोगों का बहुत बहुत स्वागत है। मैं विवेक आज आप सभी लोगों के लिए मध्य प्रदेश राज्य की ओर से CURRENT AFFAIR का पार्ट वन लेकर आया हूं, जो आप सभी लोगों की बहुत डिमांड थी कि सर मध्य प्रदेश का CURRENT AFFAIR का वीडियो लेकर आएँ, तो उसके लिए आज से हमारी सीरीज शुरू हो चुकी है। सबसे पहले हम आपका कवर कराएंगे जनवरी महीने का CURRENT AFFAIR। जी हाँ दोस्तों, आपकी जो आने वाली परीक्षाएं हैं वो लगभग जून जुलाई से आपकी परीक्षाएं शुरू हो जाएंगी। तो आप सभी लोगों को अच्छे से मालूम होगा कि जो आपकी परीक्षाएं होंगी उसमें कम से कम छः छः महीने पुराना जो आपका CURRENT AFFAIR होता है वो पूछा जाता है। तो छः महीने पुराना CURRENT AFFAIR को मद्देनजर रखते हुए आप लोगों का जो परीक्षाओं में CURRENT AFFAIR पूछा जाने वाला है आगे जाके, वो आपका लगभग जनवरी से लेकर आपका CURRENT AFFAIR पूछा जाएगा। इसको मद्देनजर रखते हुए हम आपके लिए जो CURRENT AFFAIR का टॉपिक शुरू कर रहे हैं वो जनवरी महीने से शुरू कर रहे हैं, ताकि आपको किसी भी प्रकार की असुविधा ना हो और उम्मीद करेंगे कि आपके जितने भी करंट से क्वेश्चन आए वो सब आपको हमारी वीडियो से प्राप्त हो जाए। तो आप लोगों को गुजारिश होगी कि जिन लोगों ने चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है वो तुरंत चैनल को सब्सक्राइब कर लें, साथ में घंटे के निशान प्रेस कर दें ताकि आपको आने वाली वीडियो जो है वो आपको सबसे पहले मिल जाए और आप लोग कोई भी वीडियो मिस ना करने पाए। साथ ही आप लोगों से गुजारिश और होगी कि यदि आपको वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करने में कंजूसी ना करें। तो आइए वीडियो को शुरू करते हैं। हम आपके लिए ये क्वेश्चन की सीरीज लेकर आए हैं वो टोटली ऑब्जेक्टिव लेकर आए हैं ताकि आपको किसी भी प्रकार की कोई परेशानी का सामना ना करना पड़े। सबसे पहला आज का क्वेश्चन है कि मध्य प्रदेश शासकीय माध्यमिक शाला में हिंदी ओलंपियाड का आयोजन कौन सी तारीख को किया गया, यानी कि किस डेट में मध्य प्रदेश शासकीय माध्यमिक शाला द्वारा जो हिंदी ओलंपियाड होता है उसका आयोजन किस डेट को किया गया। तो आप लोगों के पास ये चार ऑप्शन है, यदि आप लोगों को ऑप्शन आ रहा हो तो ठीक है, नहीं तो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा 20 जनवरी 2019 को। तो जो मध्य प्रदेश शासक शासकीय माध्यमिक शाला में जो हिंदी ओलंपियाड का आयोजन किया गया था वो 20 जनवरी 2019 को किया गया था। अगले क्वेश्चन पर अगर हम बात करें तो अगला क्वेश्चन है, हाल ही में मध्य प्रदेश में किस योजना में देश में शीर्ष स्थान प्राप्त किया है? मध्य प्रदेश ने अभी हाल ही में ऐसी कौन सी योजना है जिसमें पूरे भारत में शीर्ष स्थान प्राप्त किया है? तो आपका जो राइट आंसर होगा इसके लिए वो है बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ योजना, जो कि बहुत ही चलन में थी। सबसे ज़्यादा मध्य प्रदेश की ओर से इसमें योगदान दिया गया, इस वजह से मध्य प्रदेश राज्य इसमें शीर्ष स्थान पर आ चुका है। तीसरा प्रश्न है कि माखनलाल चतुर्वेदी विश्वविद्यालय की गतिविधियों की जांच करने हेतु किसकी अध्यक्षता में एक समिति गठित की गई थी? अभी आप लोगों को मालूम होगा कि अभी हाल ही में माखनलाल चतुर्वेदी विश्वविद्यालय में कुछ जांच के लिए एक अध्यक्षता की कमेटी बनाई गई थी। तो वो कमेटी ने जो गतिविधियों के लिए जो अध्यक्षता रखी थी, तो किस व्यक्ति के नेतृत्व में ये कमेटी बनाई गई थी? तो आपका जो राइट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा श्री एम गोपाल रेड्डी। तो जो आपका राइट आंसर है इसके लिए वो है श्री एम गोपाल रेड्डी। तो आप लोगों को याद रखना होगा क्योंकि ये बहुत ही चर्चित प्रश्न है। एक बार फिर से दोहरा देते हैं कि माखनलाल चतुर्वेदी विश्वविद्यालय की गतिविधियों की जांच के लिए किसकी अध्यक्षता में एक समिति का गठन हुआ? तो जिसकी अध्यक्षता में वो समिति का गठन हुआ वो व्यक्ति का नाम क्या है? श्री एम गोपाल रेड्डी। तो आइए अगले प्रश्न पर चलते हैं।
तो अगला प्रश्न है आपका अभी, अभी हाल ही में अड़तीसवीं अखिल भारतीय वॉलीबॉल प्रतियोगिता का शुभारंभ किस स्थान पर किया गया? अभी हाल ही में अड़तीसवीं अखिल भारतीय वॉलीबॉल प्रतियोगिता का शुभारंभ हो चुका है, तो हमें बताना है कि इसमें किस स्थान पर यह शुभारंभ हुआ है। तो आपके सामने जो चार ऑप्शन हैं, इन चार ऑप्शन में से जो आपका राइट आंसर होगा वो होगा पृथ्वीपुर। तो जो अभी हाल ही में अड़तीसवीं अखिल भारतीय वॉलीबॉल प्रतियोगिता हुई है वो पृथ्वीपुर में हुई है। आगे हम बात करेंगे पांचवें क्वेश्चन की। तो पांचवा क्वेश्चन आप लोगों का है कि मध्य प्रदेश में कितने प्रतिशत की आबादी को सस्ता राशन मिलता है? आप लोगों को मालूम हुआ कि मध्य प्रदेश में अभी जो एक योजना चलाई गई थी उसके तहत मध्य प्रदेश की ज़्यादातर जो एरिया है, जितनी जो ज़्यादातर जो उनकी आबादी है उसको वो सस्ता राशन मिलता है। तो वो कितनी प्रतिशत आबादी है? तो अब ये आपके सामने ऑप्शन है। तो ऑप्शन में से जो आपका राइट आंसर होगा वो है ऑप्शन नंबर डी, यानी कि पचहत्तर परसेंट मध्य प्रदेश की ऐसी जनता है जिसको सस्ता राशन मिलता है। तो आप लोगों को बस ये पॉइंट्स को क्लिक लगाना है ताकि आप लोगों को ये सारी चीज़ें ध्यान रहें। आगे अगर हम बात करें कि फ्लैट भावांतर भुगतान योजना, आप लोगों ने बहुत सुना होगा कि मध्य प्रदेश में फ्लैट भावांतर भुगतान योजना चल रही है, जिसमें कृषक समृद्धि योजना के अंतर्गत मंडियों में किसानों को सोयाबीन और मक्का विक्रय करने पर कितने प्रति रुपए क्विंटल बोनस दिया जाएगा। अभी हाल ही में आपने सुना होगा फ्लैट भावांतर भुगतान योजना या फिर कृषक समृद्धि योजना के अंतर्गत जो मंडियों में किसानों को जो सोयाबीन और मक्का विक्रय करने पर प्रति क्विंटल कितने रुपए का बोनस दिया जा रहा है। तो आपके जो ऑप्शन है उसमें से आपका जो राइट आंसर होगा वो है आपका पाँच सौ रुपये, यानी कि उनको पाँच सौ रुपये का जो बोनस है वो दिया जा रहा है। कौन सी योजना में? फ्लैट भावांतर योजना और कृषक समृद्धि योजना के अंतर्गत। ये आपको ध्यान रखना होगा। अगले क्वेश्चन पर चर्चा करते हैं। अगला क्वेश्चन है आपका, अभी हाल ही में किस क्षेत्र की अध्यक्षता में मध्य प्रदेश राज्य प्राधिकरण की गवर्निंग बॉडी का गठित हुआ है? तो आप लोगों के जो ऑप्शन है उसमें से आप लोगों का जो राइट आंसर होगा वो होगा मुख्यमंत्री की अध्यक्षता में ये गठित किया गया था। एक बार फिर से दोहरा देते हैं कि अभी हाल ही में किसकी अध्यक्षता में मध्य प्रदेश राज्य प्राधिकरण की गवर्निंग बॉडी गठित हुई है? तो जिसकी अध्यक्षता में गवर्निंग राज्य प्राधिकरण की जो गवर्निंग बॉडी गठित हुई है वो है अपने मध्य प्रदेश के मुख्यमंत्री श्री कमलनाथ। आगे बात करेंगे भोपाल में अद्वैत के महावाक्य प्रज्ञान ब्रह्मा के विषय पर व्याख्यान कब आयोजित किया गया। मध्य प्रदेश में भोपाल के अंतर्गत अद्वैत के महावाक्य प्रज्ञान ब्रह्मा के विषय पर व्याख्यान कौन सी डेट में आयोजित कराया गया? तो इसका जो राइट आंसर होगा आप लोगों का वो है आपका 20 जनवरी 2019। तो आप लोगों को याद रखना है कि 20 जनवरी 2019 को भोपाल में इसका आयोजन कराया गया था। नाइन्थ क्वेश्चन की अगर हम बात करें तो मंडप सांस्कृतिक शिक्षा कला केंद्र रीवा ग्राम देहात रंग पर्व 2019 का आयोजन कब से कब तक किया गया? एक बार आप फिर से सुन लीजिए कि मंडप सांस्कृतिक शिक्षा कला ये कहाँ पर होता है, तो आप लोगों को ये भी याद रखना होगा कि आपका रीवा में होता है और रीवा में जो गांव है वो है आपका देहात रंग।
इसमें आपका जो रंग पर्व होता है वो आपको 2019 का वो कहाँ पर आयोजन किया गया था, रीवा में किया गया था। और ये कब से कब तक चलता है तो आप लोगों को ये भी याद रखना होगा, यह चलता है आपका 28 से लेकर 30 जनवरी तक आपका रीवा में ये वाला फंक्शन चलता है। अगले बात करें अगले क्वेश्चन की, तो अगला क्वेश्चन है आपका कि मध्य प्रदेश की 15वीं विधानसभा का बजट सत्र कब से कब तक होगा। मध्य प्रदेश सरकार की 15वीं विधानसभा, अभी हाल ही में जो मध्य प्रदेश की विधानसभा है वो उसका जो बजट सत्र है वो कब से कब तक आयोजित हुआ, तो इसका आपका जो राइट आंसर होगा वो आपका होगा 18 से लेकर 20 फरवरी 2019 तक। आपको ये ध्यान रखना है क्योंकि ये काफ़ी चर्चित विषय भी रहा था। तो आप लोगों को एक बार फिर से दोहरा देता हूँ कि मध्य प्रदेश की 15वीं विधानसभा बजट का सत्र जो है वो लगभग 18 से लेकर 20 फरवरी तक आपका आयोजित कराया गया। वहीं पर बात करें 11वें क्वेश्चन की, तो हॉकी इंडिया ने स्पेन टूर के लिए महिला टीम की घोषणा कर दी है, जिसमें मध्य प्रदेश राज्य की भी एक महिला शामिल है जिसका नाम है करिश्मा यादव। तो वहाँ पे आपका एक क्वेश्चन और बन जाता है कि अभी हाल ही में हॉकी इंडिया ने स्पेन टूर के लिए अपनी महिला टीम जो गठित की है उसमें मध्य प्रदेश के किस खिलाड़ी को शामिल किया है, तो वो आपका हो जाएगा करिश्मा यादव। अब बात करेंगे कि करिश्मा यादव कहाँ से बिलोंग करती हैं, कहाँ की रहने वाली हैं, तो ये बहुत ही चर्चित सवाल रहता है परीक्षाओं में। तो मैं आप लोगों को बता दूं कि जो करिश्मा यादव हैं वो अपने मध्य प्रदेश में ग्वालियर की रहने वाली हैं। तो आप लोगों को इसमें दो क्वेश्चन मिल गए कि जिस खिलाड़ी को शामिल किया है उसका नाम है करिश्मा यादव और वो ग्वालियर क्षेत्र से बिलोंग करती है। आगे बात करेंगे, 3 दिवसीय आईएएस ऑफिसर्स मीट का शुभारंभ किसके द्वारा किया गया? आईएएस ऑफिसर्स मीट जो 3 दिन के लिए आयोजित कराई गई थी वो किसके द्वारा इसका शुभारंभ किया गया? तो आप सभी लोग बता सकते हैं आसानी से कि इसका जो राइट आंसर हुआ होगा श्री मुख्यमंत्री श्री कमलनाथ जी द्वारा इसका आयोजन किया गया। अगले क्वेश्चन पर अगर हम बात करें तो अगला क्वेश्चन है आपका कि वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम का आयोजन कहाँ किया जा रहा है? तो वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम का जो आयोजन है वो कहाँ पे किया जा रहा है? तो आपका इसका आंसर होगा कि इसका आयोजन करा जा रहा है दावोस में। तो दोस्तों यहाँ पे कंफ्यूजन की बात ये होगी कि दावोस जगह हो जाएगी, अगर ऑप्शन में आपको देवास भी दे देता है तो आप कंफ्यूजन कर सकते हैं। तो मैं आपको बता दूं कि दावोस जगह एक अलग है, अपने एमपी की जगह नहीं है, ये बाहर ये जगह है। तो इस चीज़ में कंफ्यूजन रखना, दावोस अलग है, देवास अलग है। तो इसका जो आयोजन हुआ है वो कहाँ पर हुआ है? ये दावोस में आपका आयोजन कराया गया है। अगले क्वेश्चन की बात करें तो 14 नंबर पर आपका क्वेश्चन दिया है कि मध्य प्रदेश राज्य के मुख्य सूचना आयुक्त किसे नियुक्त किया गया है? तो मध्य प्रदेश राज्य के जो नए सूचना आयुक्त नियुक्त किए गए हैं उनका नाम क्या है? तो आपके सामने जो दिए हैं ऑप्शन उसमें से आपका जो राइट आंसर होगा वो होगा के डी खान, यानी कि के डी खान को मध्य प्रदेश राज्य के मुख्य सूचना आयुक्त का जो पद है वो मिल चुका है। वहीं पर बात करें अगर श्री बाला बच्चन कौन है, तो श्री बाला बच्चन आप लोगों को सबको मालूम होगा, आपने अपनी पिछली वीडियो में भी इनका क्लियर कराया है। यदि आपने पिछली वीडियो नहीं देखी है तो उसको जरूर देख लीजिएगा, उसमें मध्य प्रदेश के सभी मुख्य और अहम पदाधिकारियों के बारे में हमने वो वीडियो बनाया है। यदि आप वो वीडियो देख लेंगे तो उम्मीद करूँगा कि आप ऐसे प्रश्न कभी गलत नहीं करेंगे। तो आप सभी लोगों को मालूम होगा कि बाला बच्चन हमारे मध्य प्रदेश के गृह मंत्री हैं।
अगला क्वेश्चन है आपका, भारतीय जल कार्य संघ का इक्यावनवां वार्षिक अधिवेशन कहाँ पर आयोजित किया गया? तो जो भारतीय जल कार्य संघ है उसका इक्यावनवां अभी हाल ही में वार्षिक अधिवेशन हुआ है, तो ये भी आपको इंपॉर्टेंट याद रखना है कि भारतीय जल कार्य संघ का अभी कौन सा अधिवेशन हुआ है, तो वो इक्यावनवें नंबर का हुआ है। और ये आयोजन कहाँ पर हुआ है तो ये भी आपको याद रखना है, ये मध्य प्रदेश के इंदौर जिले में आयोजित किया गया है। तो फिर से एक बार आप देख लीजिए कि भारतीय जल कार्य संघ का भी हाल ही में इक्यावनवां वार्षिक अधिवेशन हुआ है और ये कहाँ हुआ है? हमारे मध्य प्रदेश के इंदौर जिले में आयोजित कराया गया है। अगले क्वेश्चन की अगर हम बात करें तो अगला क्वेश्चन है कि मध्य प्रदेश में sub mission on agriculture machinery scheme में अनुसूचित जाति और अनुसूचित जनजाति के कराशाव को कितने प्रतिशत अनुदान दिया जाएगा? एक बार आपसे फिर से ये क्वेश्चन दोहरा देते हैं कि मध्य प्रदेश में sub mission on agriculture machinery scheme में अनुसूचित जाति यानी कि एससी और एसटी के कराशाव को कितने प्रतिशत अनुदान दिया जाएगा? तो आपका जिसका राइट आंसर हो जाएगा वो है आपका 50%। आपको इसमें याद रखना है कि 50% उनको अनुदान दिया जाने वाला है। किसमें दिया किसमें दिया जाएगा? तो मध्य प्रदेश में sub mission on agriculture machinery एक स्कीम है, उसके तहत एस सी एस टी के लोगों को ये दिया जाएगा। आगे बात करें तो मध्य प्रदेश में खरीफ फसल वर्ष 2018 में किस फसल की खरीदी यानी कि उपार्जन में शामिल नहीं है? आप लोगों के लिए फिर से एक बार क्वेश्चन दोहरा दें कि मध्य प्रदेश में खरीफ फसल वर्ष 2018 में किस फसल को खरीद में शामिल नहीं है? तो आपके सामने जो ऑप्शन है इस बार जो फसल इसमें शामिल नहीं है वो है धान की फसल, यानी कि मध्य प्रदेश में खरीफ की फसल वर्ष 2018 में जो फसल आपकी इसमें शामिल नहीं थी वो है आपकी धान की फसल। आगे अगर बात करें अठारहवें प्रश्न में तो मध्य प्रदेश में शासकीय देवस्थानों की चल एवं अचल संपत्तियों के संरक्षण, संधारण एवं विकास के लिए कौन सा कोष बनाया गया है? यानी कि मध्य प्रदेश में जो शासकीय देवस्थान होते हैं जो भी, उसमें जितनी भी अचल संपत्ति या फिर चल संपत्ति होती है उनके संरक्षण, उनके देखभाल के लिए, उनके बचाव के लिए और उनके विकास के लिए कौन सा कोष बनाया गया है? तो इसका आपका जो राइट आंसर हो जाएगा वो होगा देवस्थान कोष। देवस्थान कोष इसका आपका राइट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है आपका कि उन्नीसवें क्वेश्चन में आपसे ये पूछा जा रहा है कि अभी हाल ही में मध्य प्रदेश जन परिषद संस्थान की छठवीं अंतर्राष्ट्रीय कॉन्फ्रेंस का आयोजन कहाँ किया गया? तो यहाँ पे आपके दो क्वेश्चन बन जाते हैं कि अभी हाल ही में मध्य प्रदेश जन परिषद संस्थान की कौन सी कॉन्फ्रेंस का आयोजन किया गया, तो वो किया गया है छठवीं कॉन्फ्रेंस का। तो एक क्वेश्चन आपका यहाँ से हो गया कि मध्य प्रदेश जन परिषद की अभी छठवीं अंतर्राष्ट्रीय कॉन्फ्रेंस का आयोजन किया गया है और ये आयोजन कहाँ किया गया है, तो ये मध्य प्रदेश की जो राजधानी है यानी कि भोपाल, वहाँ पे इसका आयोजन किया गया है। तो आप लोगों को ये चीज़ याद रखनी होगी। आगे बात करें बीस नंबर के प्रश्न में, तो बरकतुल्ला विश्वविद्यालय भोपाल का दीक्षांत समारोह का आयोजन कब किया जाएगा?
अब बरकत बरकतुल्ला विश्वविद्यालय भोपाल में जो दीक्षांत समारोह इसका आयोजन होता है वो कब किया गया, तो इसको मैं आप लोगों को बता दूं कि इसका जो राइट आंसर हो जाएगा वो है आपका 25 फरवरी 2019 को इसको आयोजन किया गया था। तो बरकतुल्ला विश्वविद्यालय की जो दीक्षांत समारोह का आयोजन कब हुआ, 25 फरवरी 2019 को। अगले प्रश्न की बात करें तो साथ में आपको बता दूं मध्य प्रदेश के छात्र ध्रुव अरोरा ने joint engineering exam JEE mains में कितने प्रतिशत अंक के साथ टॉप किया। ये बहुत बहुत ही बड़ी न्यूज़ थी, बहुत चर्चित चली थी कि मध्य प्रदेश का एक छात्र है जिसका नाम है ध्रुव अरोरा। तो ध्रुव अरोरा ने क्या किया है, जॉइंट इंजीनियरिंग एग्जाम यानी कि जेईई मेंस में कितने प्रतिशत अंक लाए हैं, तो आपका है आंसर राइट कि 100 प्रतिशत अंक इन्होंने हासिल किए हैं और इन्होंने 100 प्रतिशत अंक हासिल करके मध्य प्रदेश का नाम रोशन किया है। तो आप लोगों को ये चीज़ ध्यान रखनी है और आप लोगों का मोटिवेशन भी बढ़ना चाहिए इस बात से कि अपने मध्य प्रदेश का जो कैंडिडेट है वो इतना अच्छा स्कोर कर गया। अगले प्रश्न की अगर हम बात करें तो अगला प्रश्न है आपका कि अछरू माता मंदिर किस जिले में है। अब माता के मंदिर परीक्षा में बहुत पूछे जाते हैं, ज़्यादातर परीक्षा में आपने देखे होंगे कि ऐसे ऐसे मंदिर पूछे जाते हैं जो कि हम लोगों ने सुने भी नहीं होते। तो इसलिए हम आपके लिए एक स्पेशल वीडियो बना के लाएंगे जिसमें आपको फ़ोटो के साथ साथ हम मंदिरों के बारे में बताएंगे ताकि आप लोगों को फ़ोटो क्लिक करें और आप लोग इन सवालों को भूलें ना। तो इसके साथ मैं आपको बता दूं कि अछरू माता का मंदिर जो है आपका वो आपका आता है निवाड़ी में। तो आप लोगों को अच्छे से याद रखना है, अछरू माता का मंदिर आता है निवाड़ी में। अगला प्रश्न है आपका कि महाराजा किशोर सिंह का मकबरा, महाराजा किशोर सिंह का मकबरा कहाँ पर स्थित है? तो महाराजा किशोर सिंह का मकबरा कहाँ पर स्थित है, तो मैं आप लोगों को बता दूं छतरपुर में। तो महाराजा किशोर सिंह का मकबरा आपका स्थित है छतरपुर में। आप लोगों को याद रखना होगा क्योंकि महाराजा किशोर सिंह के भी जो मकबरे हैं आप बहुत पूछ लिया जाता है पेपरों में। अगला क्वेश्चन है आपका कि अंतर्राष्ट्रीय विराट गुरुकुल सम्मेलन उज्जैन में कब से कब तक आयोजन किया जाता है। आपका क्वेश्चन है कि अंतर्राष्ट्रीय विराट गुरुकुल सम्मेलन, तो कौन सा सम्मेलन है? विराट गुरुकुल सम्मेलन, जो कि कहाँ आयोजित होता है? ये उज्जैन में आयोजन कराया जाता है। तो ये कब से कब तक होता है? तो आप लोगों के लिए दो प्रश्न बन चुके हैं कि उज्जैन में कौन सा समारोह होता है, तो विराट गुरुकुल सम्मेलन, या फिर पूछ सकता है कि विराट गुरुकुल सम्मेलन कहाँ पर आयोजित किया जाता है। चार ऑप्शन दे देगा तो आपका ऑप्शन होगा राइट आंसर कि उज्जैन में आयोजित किया जाता है। अब बात करते हैं कि ये कब से कब तक आयोजित किया जाता है, तो आपका जो राइट आंसर हो जाएगा वो होगा कि 28 से लेकर 30 अप्रैल तक ये आयोजित किया जाता है। तो आपको फिर से एक बार दोहरा दें कि अंतर्राष्ट्रीय गुरुकुल अंतर्राष्ट्रीय विराट गुरुकुल सम्मेलन जो कि उज्जैन में आयोजित किया जाता है, ये कब से कब तक होता है? तो ये 28 से लेकर 30 अप्रैल 2018 तक आयोजित किया गया। आगे बात करेंगे अगले प्रश्न के बारे में कि छिपानेर माइक्रो उद्वहन सिंचाई कौन से जिले में संबंधित है। तो आप लोगों के लिए एक बहुत अच्छा क्वेश्चन है क्योंकि सिंचाई से संबंधित भी प्रश्न काफ़ी परीक्षाओं में पूछे जाते हैं और ये अभी हाल ही में करंट का भी सवाल रहा है। तो आपको मैं बता दूं कि छिपानेर माइक्रो उद्यान सिंचाई कौन से जिले से संबंधित है, तो ये आपका है सीहोर जिले से संबंधित। तो आपका ये याद रखना होगा कि सीहोर जिले से संबंधित है छिपानेर माइक्रो उद्यान।
अगला क्वेश्चन है आपका छब्बीस नंबर का कि रुद्र प्रताप के बाद ओरछा का शासक किसे नियुक्त किया गया? तो ओ, ओ, रुद्र प्रताप के बाद जो ओरछा का शासक है वो किसे नियुक्त किया गया? तो आपका जो राइट आंसर हो जाएगा वो होगा भारतीय चंद को नियुक्त किया गया। तो आपका ए इसमें राइट आंसर हो जाएगा। तो रुद्र प्रताप के बाद ओरछा का शासक किसे नियुक्त किया गया? तो वो आपका नियुक्त किया गया भारतीय चंद को। अगला प्रश्न है आपका सत्ताईसवें नंबर का कि राज्य स्तरीय जूनियर कुश्ती प्रतियोगिता का आयोजन किस जिले में किया गया? ये भी आपका अच्छा क्वेश्चन है। जिले का नाम है रतलाम। तो रतलाम में ये वाली जो कुश्ती का आयोजन है वो किया गया। तो आपका जो राइट आंसर होगा वो डी होगा, रतलाम। एक बार फिर से आपको बता दें कि जो राज्य स्तरीय यानी कि मध्य प्रदेश राज्य की जो स्तरीय जूनियर कुश्ती प्रतियोगिता होती है वो आयोजन करा गया है रतलाम में। और आप अब बात करेंगे अगले क्वेश्चन की। तो अगला क्वेश्चन है आपका अट्ठाईसवें नंबर का प्रश्न, जिसमें बोला है कि हाल ही में चौंसठ साल पुराना ब्रिज गिर गया है, वो किस नदी पर बनाया गया था? अभी हाल ही में आप लोगों ने न्यूज़ में एक बहुत बड़ी खबर सुनी होगी कि अभी हाल ही में चौंसठ साल पुराना जो एक ब्रिज था वो बना था, वो अचानक किसी कारणवश टूट चुका है, गिर चुका है। तो वो कि जिस नदी पर बना था उस नदी के बारे में पूछा है। तो आप लोगों को मालूम होना चाहिए कि जो जिस नदी पर बनाना था वो नदी का नाम है हरसन नदी। तो आप लोगों को याद रखना चाहिए जो जिस नदी पर ये पुल गिरा है वो पुल है हरसन नदी पर बना हुआ पुल। अगला प्रश्न है आपका, प्रधानमंत्री नवाचार उत्कृष्टता पुरस्कार से किस जिले को सम्मानित किया गया? प्रधानमंत्री की ओर से एक उपकार दिया जाता है पुरस्कार, जिसमें नवाचार उत्कृष्ट पुरस्कार होता है, जो कि किस जिले को दिया गया है इस बार? तो ये आपका मध्य प्रदेश का ही एक जिला है जिसका नाम है नीमच। तो ये नीमच को मिला है। तो आप लोगों को ये सभी प्रश्न याद रखने चाहिए, साथ के साथ नोट्स बनाते चलिए ताकि आप लोगों को आगे समस्या ना हो। फिर से एक बार दोहरा लेते हैं कि प्रधानमंत्री नवाचार उत्कृष्ट पुरस्कार से किस जिले को सम्मानित किया गया? तो आपका जो राइट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा नीमच जिले को, यानी कि मध्य प्रदेश के नीमच को सम्मानित किया गया है। आगे बात करें तीसवें नंबर का प्रश्न को, तो दस देश का एकमात्र इन्फेंट्री म्यूजियम कहाँ पर बनाया गया? तो देखो बहुत अच्छी चीज़ है कि दस देशों का मिला हुआ एक ही इन्फेंट्री म्यूजियम ये कहाँ पर बनाया जा रहा है? तो ये मध्य प्रदेश के महू में बनाया जा रहा है। महू से आप अच्छे से परिचित होंगे। एक बार फिर से आप लोगों को दोहरा देता हूँ कि दस देशों का एकमात्र इन्फेंट्री म्यूजियम कहाँ पर बनाया गया है? तो यहाँ पर मैं आप लोगों को बता दूँ कि जो ये जगह है जहाँ पर ये बनाया गया है वो है मऊ। मऊ तो मऊ में ये बनाया गया है दस देशों का एक एकमात्र इन्फेंट्री म्यूजियम। अगले प्रश्न की बात करें तो अगला प्रश्न है आपका कि राष्ट्रीय कवि स्नेही स्मृति सम्मान 2018 किसे दिया गया? 2018 का राष्ट्र कवि स्नेही स्मृति सम्मान जो है जिस व्यक्ति को दिया गया वो व्यक्ति का नाम पूछा है, तो वो व्यक्ति जो है वो है आपके डॉक्टर योगेश दुबे। तो डॉक्टर योगेश दुबे को ये पुरस्कार दिया गया है। तो आप लोगों को याद रखना होगा कि राष्ट्र कवि स्नेही स्मृति पुरस्कार किसको मिला 2018 का, तो वो मिला है योगेश दुबे जी को। तो ये पुरस्कार से संबंधित क्वेश्चन भी काफ़ी पूछे जाए हैं। तो आप लोगों के लिए मैं एक सलाह दूंगा कि पुरस्कारों के लिए आप अलग से पेज बना लीजिए, उस पर आप पुरस्कार पुरस्कार लिखते रहिए। उसके बाद जितने भी आपके मंदिर है उसके लिए अलग से पेज बना लीजिए, उस पर मंदिरों की जानकारी लिखते रहिए। उसके बाद आप एक अलग से नियुक्तियों का पेज बना लीजिए जिसमें आप सारी नियुक्ति लिखते रहिए। इससे क्या होगा, आपको एक ही जगह पर सारी चीज़ें मिल जाएंगी ताकि याद करने में कोई समस्या नहीं होगी। और उम्मीद कीजिए, मैं आपसे भरोसा दिलाता हूं कि यदि आप ऐसा नोट्स बनाते हैं तो आपको MP_GK का जो करंट है उससे संबंधित कोई भी परेशानी नहीं आएगी। आगे बात करेंगे अगले क्वेश्चन की, तो बत्तीसवें नंबर पर प्रश्न आ रहा है कि भी हाल ही में मोहनपुर सिद्धेश्वर गुफा स्थान पर मेले का आयोजन किस जिले में किया गया। तो देखो अभी हाल ही में जिस जिले में मोहनपुर सिद्धेश्वर गुफा स्थान पर जो मेला लगा है वो आयोजन किस स्थान पर किया गया। तो यही जो दूसरा प्रश्न बनता है कि मोहनपुर सिद्धेश्वर गुफा स्थान ये है कौन सी जगह पे, तो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा आपका वो हो जाएगा गुना। तो गुना में ये जगह स्थित है। तो एक बार फिर से देख लीजिए कि गुना में कौन सी जगह है। तो मोहनपुर सिद्धेश्वर गुफा स्थान जिस पर मेले का आयोजन किया गया है वो किस जिले में है, तो वो है आपका गुना में। तो ये पूछ सकता है कि मोहनपुर सिद्धेश्वर गुफा कहाँ पर है, तो ये है गुना में। अगला प्रश्न है आपका कि मध्य प्रदेश के खिलाड़ियों को ओलंपिक के स्वर्ण पदक विजेताओं को कितने रुपए की राशि पुरस्कार के रूप में देने का प्रस्ताव लाया जा रहा है। मध्य प्रदेश के युवाओं को प्रेरित करने के लिए एक नई स्कीम लेके आई जा रही है जिसमें उनको जो खिलाड़ी उसमें भाग लेंगे और उसमें स्वर्ण पदक जीत के आएंगे, तो उन सभी खिलाड़ियों को जो इसमें जो रकम मिलने वाली है जीतने के बाद वो कितनी निर्धारित की गई है। तो मध्य प्रदेश सरकार उनको जो खिलाड़ी ओलंपिक में स्वर्ण पदक लेकर आएंगे उनको जो देगी पुरस्कार में पुरस्कार में पैसे वो होंगे लगभग तीन करोड़ रुपए उनको राशि मिलेगी पुरस्कार के रूप में। अगले प्रश्न की बात करेंगे, चौंतीस नंबर का प्रश्न है आपका कि मध्य प्रदेश में Mister and Mrs India super model 2019 का खिताब किसने जीता। मध्य प्रदेश में Mister and Mrs India super model का जो खिताब है वो किस व्यक्ति या फिर किस जोड़ी ने जीता है, तो आपका मैं बता दूं नाम अस्मिता सिंह ने ये पुरस्कार जीता है। तो ये पुरस्कार जीता है आपकी अस्मिता सिंह ने। तो एक बार फिर से क्वेश्चन पढ़ लीजिए कि मध्य प्रदेश में Mister and Mrs India super model 2019 का खिताब किसने जीता है, तो वो जीता है अस्मिता सिंह ने। आगे बात करेंगे अगले क्वेश्चन की, तो मध्य प्रदेश में बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ योजना, जो कि आपको अभी पढ़ा था कि मध्य प्रदेश ने भारत में सबसे शीर्ष स्थान प्राप्त किया है, उस योजना के लिए विशेष सप्ताह का आयोजन कब से कब तक किया जाएगा। जैसे हिंदी पखवाड़ा का आयोजन सात दिन के लिए किया जाता है, ऐसे ही बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ योजना के लिए एक विशेष सप्ताह का आयोजन मध्य प्रदेश सरकार की ओर से किया जा रहा है। तो ये जो आयोजन किया जाएगा ये कौन सी डेट में किया जाएगा, तो ये 21 जनवरी से लेकर 26 जनवरी 2019 तक इसका आयोजन किया गया था। तो अगला क्वेश्चन है कि मुख्यमंत्री नारी रक्षा पुरस्कार सम्मान किसको दिया जाता है। मध्य प्रदेश की ओर से एक पुरस्कार दिया जाता है मुख्यमंत्री नारी सम्मान पुरस्कार, जिसमें उन लोगों का पुरस्कार किया जाता है जो नारियों की सम्मान रक्षा करते हैं। तो ये जो पुरस्कार है वो किसको दिया जाता है, तो इसमें जो बता दिया जाए आपको जिसका राइट आंसर होगा वो होगा ए, यानी कि पुरुष एवं महिला दोनों को दिया जाता है। यानी कि कोई भी जो महिलाओं की जो नारियों की रक्षा करता है उनको सम्मान के रूप में ये वाला पुरस्कार दिया जाता है, चाहे वो पुरुष हो चाहे महिला, दोनों को ये पुरस्कार मिल सकता है। अगले प्रश्न की यदि हम बात करें तो सैंतीस नंबर का प्रश्न है कि मामा भांजा शैलश्रय कहाँ पर स्थित है। तो मामा भांजा शैलश्रय कहाँ पर स्थित है, तो ये मध्य प्रदेश के पचमढ़ी में स्थित है, जो कि पचमढ़ी से दो किलोमीटर दूर है। और अगर हम जगह की बात करें तो यह है पनार पानी ग्राम में स्थित है।
तो एक बार फिर से देखें, मामा भांजा शैल क्षेत्र कहाँ पर स्थित है? तो ये पचमढ़ी से निकट में। ऑप्शन में यदि पचमढ़ी दिए तो पचमढ़ी ही लगाना है, और यदि आपसे पूछ लेगा पनार पानी दिया हो तो आपको पनार पानी ही लगाना है। तो दोनों चीज़ देख लीजिए, पचमढ़ी से दो किलोमीटर दूर पनार पानी गाँव में ये स्थित है। आगे बात करें अड़तीसवें प्रश्न की, तो 2011 के जनगणना के अनुसार मध्य प्रदेश में बाल शिशु जनसंख्या, बाल शिशु जनसंख्या का जो लिंगानुपात है वो कितना है? तो मध्य प्रदेश में 2011 के अनुसार मध्य प्रदेश की जो बाल शिशु जनसंख्या है उसका जो लिंगानुपात है वो कितना रहा है, इसके बारे में बात कर रहा है। तो इसका जो राइट आंसर होगा वो होगा चौदह पॉइंट पाँच परसेंट। दो हज़ार ग्यारह के अनुमान जनगणना के हिसाब से बाल शिशु जनसंख्या का लिंगानुपात रहा है। अगले प्रश्न की यदि हम बात करें तो अगला प्रश्न है आपका कि मध्य प्रदेश में पानी रोको अभियान किस मुख्यमंत्री के कार्यकाल में प्रारंभ किया गया? तो मध्य प्रदेश में पानी रोको अभियान यानी कि पानी रोको एक अभियान था वो मध्य प्रदेश में, वो किस मुख्यमंत्री के कार्यकाल में शुरू किया गया था? तो ये दिग्विजय सिंह के कार्यकाल में शुरू किया गया था। यहाँ पे मैं आपको एक बात और बता दूं कि ये जो दिग्विजय सिंह के कार्यकाल में ये शुरू हुआ था, ये जो डेट थी वो डेट थी आपकी, ये हुआ था आपका तीन फरवरी को दो हज़ार एक को शुरू किया गया था। यदि आपको डेट भी याद रखनी है तो डेट है इसकी तीन फरवरी दो हज़ार एक। तो मध्य प्रदेश में पानी रोको अभियान जो शुरू किया था वो दिग्विजय सिंह के दौरान शुरू किया गया था और डेट हो गई आपकी तीन फरवरी दो हज़ार एक। अगले प्रश्न की यदि हम बात करें तो चालीसवें नंबर का प्रश्न है कि मध्य प्रदेश में अंतिम बार राष्ट्रपति शासन कब लागू हुआ। इसके ऊपर भी हम आपके लिए एक वीडियो बनाकर आएंगे कि मध्य प्रदेश में कौन कौन से राष्ट्रपति हुए, क्या कार्यकाल रहा, कहाँ पर कहाँ पर राष्ट्रपति शासन लगा, इन सब की एक ट्रिक भी लेकर आएंगे ताकि आपको आसानी से ये सारी चीज़ें याद हो जाएँ। तो ये बात कर लेते हैं कि मध्य प्रदेश में अंतिम बार राष्ट्रपति शासन कब लागू किया गया। तो मध्य प्रदेश में जो अंतिम बार राष्ट्रपति शासन लागू हुआ है वो हुआ है सोलह दिसंबर उन्नीस सौ बानवे को। तो ये आपको याद रखना होगा कि मध्य प्रदेश में जो राष्ट्रपति शासन अंतिम बार लगा है वो सोलह दिसंबर उन्नीस सौ बानवे को लगा है। आगे बात करेंगे इकतालीसवें प्रश्न की, तो मध्य प्रदेश में किसान कर्ज माफ़ी से संबंधित योजना का नाम बताइए। मध्य प्रदेश में भी हाल ही में जो किसानों के जो कर्ज माफ़ की योजना चलाई गई है नई सरकार के द्वारा, उस योजना का क्या नाम है? तो आप लोगों का जिसका राइट आंसर होगा वो होगा जय किसान फल फसल ऋण माफ़ी योजना। इसके साथ ही आपको एक संबल योजना के ऊपर भी एक प्रश्न बनता है, क्योंकि बहुत परीक्षा में ये पूछ लिया गया है। तो संबल योजना आपके अभी हाल ही में जो बिल माफ़ी से संबंधित थी उसके संबंधित है, तो आपको ये दोनों चीज़ें याद रखनी होंगी। आगे बात करें बयालीसवें नंबर के प्रश्न की, तो मध्य प्रदेश में ताप्ती दर्शन यात्रा का शुभारंभ किसके द्वारा किया गया? तो मध्य प्रदेश में ताप्ती दर्शन यात्रा का जो शुभारंभ हुआ है वो किसके द्वारा हुआ है? तो आपका जो राइट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा श्री सुखदेव पांसे द्वारा किया गया है। तो श्री सुखदेव पांसे द्वारा इसका आयोजन किया गया है। एक बार फिर से क्वेश्चन दोहराते हैं कि मध्य प्रदेश में जो, जो ताप्ती दर्शन यात्रा का शुभारंभ हुआ है वो किसके द्वारा हुआ है? तो श्री सुखदेव पांसे के द्वारा हुआ है। साथ ही इसमें एक चीज़ और बता दूं कि लोक स्वास्थ्य यांत्रिकी मंत्री है ये सुखदेव पांसे। तो सुखदेव पांसे मध्य प्रदेश सरकार में कौन है? लोक स्वास्थ्य यांत्रिकी मंत्री भी हैं हमारे, जिसमें पंद्रह जनवरी दो हज़ार उन्नीस को ये वाले जो उन्होंने बैतूल ज़िले से मुल्ताई में उन्होंने ये आयोजन किया था। तो इसका जो आयोजन किया था वो किसने किया? सुखदेव पांसे ने किया। ये कौन है? तो ये लोक स्वास्थ्य यांत्रिकी मंत्री है मध्य प्रदेश सरकार के। और ये कब किया गया? तो इन्होंने 15 जनवरी 2019 को बैतूल से लेकर मुल्ताई तक इन्होंने इसका आयोजन किया गया। तो ये चीज़ें आपको याद रखनी है। अगले प्रश्न की अगर हम बात करें तो अगला प्रश्न है आपका कि मध्य प्रदेश में आशा सहयोगियों के प्रति बजट प्रोत्साहन राशि का अब कितनी दर कर दी गई है? तो मध्य प्रदेश में आशा सहयोगियों के प्रति जो बजट है, यानी कि जो दौरा ये लोग करते हैं, उसके प्रोत्साहन राशि पहले से अब कितनी कर दी गई है? तो पहले के मुकाबले जो राशि थी अब इन्होंने तीन सौ रुपये इन्होंने राशि कर दी है, यानी कि एक विजिट करने पर इनको तीन सौ रुपये मिलेंगे। पहले इनको शायद कम, बहुत कम मिलते थे, जिसको अभी इन्होंने बढ़ा दिया है, अब इन्होंने तीन सौ रुपये कर दिया है। तो जो आशा है जो प्रति विजिट यानी कि जो दौरा करेंगी उनको एक विजिट पर तीन सौ रुपये तक इनको मिलेगा। आगे बात करें अगले प्रश्न की, तो मध्य प्रदेश में दिसंबर 2018 के अंत तक बेरोजगारी कितने प्रतिशत पर पहुंच गई है? मध्य प्रदेश में एक बेरोजगारी बहुत बड़ा एक इफेक्ट है, जिससे बहुत सारे युवा बेरोजगार हैं। जैसे बहुत, तो इन सभी लोगों को इसी बात को मद्देनजर रखते हुए जो बेरोजगारी का कितना प्रतिशत दिसंबर 2018 तक हो चुका था, तो 9.8% मध्य प्रदेश में बेरोजगारी का स्तर जो है वो पहुंच चुका है। आगे बात करें 45 नंबर के प्रश्न में, तो मध्य प्रदेश सरकार कौन सी संस्था से हज़ार करोड़ रुपए का कर्ज लेने वाली है? तो मध्य प्रदेश सरकार कौन सी संस्था से हज़ार करोड़ का कर्ज लेने वाली है? तो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा आरबीआई बैंक, यानी कि भारतीय रिजर्व बैंक। भारतीय रिजर्व बैंक की ओर से मध्य प्रदेश सरकार हज़ार करोड़ रुपए का कर्ज लेने वाली है। आगे अगला क्वेश्चन है आपका छियालीसवें नंबर का क्वेश्चन, जिसमें आप लोगों से पूछा गया है कि मध्य प्रदेश के मुख्यमंत्री का सलाहकार किसे नियुक्त किया गया है? तो मध्य प्रदेश सरकार के जो मध्य प्रदेश के मुख्यमंत्री हैं श्री कमलनाथ जी, उनका जो सलाहकार है वो किसे नियुक्त किया गया है? उसका जो राइट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा राजेंद्र कुमार मिगलानी। तो राजेंद्र कुमार मिगलानी हैं, उनको मध्य प्रदेश सरकार के जो मुख्यमंत्री हैं उनका सलाहकार नियुक्त किया गया है। सैंतालीसवें नंबर के प्रश्न में बोला गया है कि मध्य प्रदेश मध्य प्रदेश मंत्री परिषद द्वारा मुख्यमंत्री सोलर पंप योजना का कब अनुमोदित की गई? तो मध्य प्रदेश के मंत्री परिषद द्वारा मुख्यमंत्री सोलर पंप योजना जो एक योजना है उसको कब अनुमोदित किया गया? तो इसका जो आपका राइट आंसर हो जाएगा वो होगा 2 अगस्त 2016 को इसका आयोजन किया गया। तो 2 अगस्त 2016 को कौन सी योजना का आयोजन किया गया? मुख्यमंत्री सोलर पंप योजना का। ये आपको याद रखना है, योजना से संबंधित सवाल ज़्यादा पूछे जाते हैं। आगे बात करें, अंतर्राष्ट्रीय बौद्ध सम्मेलन का आयोजन आयोजन अप्रैल 2017 में किस शहर पर किया गया था? तो अंतर्राष्ट्रीय बौद्ध सम्मेलन का आयोजन अप्रैल 2017 में किस शहर में किया गया? तो ये मध्य प्रदेश के इंदौर क्षेत्र में किया गया। तो मध्य प्रदेश के इंदौर में किसका आयोजन किया गया है? तो ये है अंतर्राष्ट्रीय बौद्ध सम्मेलन का आयोजन, जो कि अप्रैल 2017 में किस स्थान पर किया गया था? तो ये इंदौर में किया गया था।
अगला प्रश्न की अगर हम बात करें तो अगला प्रश्न है हमारा कि मध्य प्रदेश का प्रथम आधुनिक हथियार प्रशिक्षण केंद्र कहाँ पर स्थापित किया जाएगा? तो मध्य प्रदेश राज्य का प्रथम पहला आधुनिक हथियार प्रशिक्षण केंद्र यानी कि आधुनिक हथियारों का प्रशिक्षण कराने का जो क्षेत्र बनेगा वो कौन सी जगह होगी? तो वो हमारा दमोह में क्षेत्र है, वहाँ पे इसका आयोजन किया जाएगा, वहाँ पे इसकी स्थापना की जाएगी। तो ये आपको याद रखना होगा क्योंकि ऐसा पहला है मध्य प्रदेश का, तो ये आप पूछा पेपर में बहुत पूछा जा सकता है। और आज की वीडियो का लास्ट क्वेश्चन कि मध्य प्रदेश टूरिज्म बोर्ड का गठन कब किया गया? मध्य प्रदेश में जो टूरिज्म बोर्ड है उसका जो गठन है वो आखिर कब किया गया? तो जो साल इसमें पूछी है तो आपका आंसर हो जाएगा 2017। यदि यहाँ पे वो फिक्स डेट पूछता है तो हो जाएगा 22 फरवरी 2017। तो मध्य प्रदेश टूरिज्म बोर्ड का जो गठन हुआ है वो तो मध्य प्रदेश टूरिज्म बोर्ड का जो गठन हुआ है वो आपकी जो फुल डेट होगी वो हो जाएगी 22 फरवरी 2017। तो ये थी आपके 50 महती महत्वपूर्ण करंट अफेयर्स जनवरी महीने के। तो यदि दोस्तों आपको ये वीडियो पसंद आई हो तो प्लीज़ वीडियो को एक लाइक कर दीजिए, साथ में चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए ताकि आगे आने वाली वीडियो के अपडेट सबसे पहले आप लोगों को मिल जाए, जिसमें हम आप अगली वीडियो में लेकर आएंगे फरवरी महीने के करंट अफेयर्स, साथ ही साथ आपको महत्वपूर्ण मंदिरों के और मध्य प्रदेश जीके से संबंधित जो भी टॉपिक है उन सभी टॉपिक को एक एक करके कंप्लीट कराएंगे ताकि आपको किसी भी प्रकार की कोई समस्या ना हो और आप मध्य प्रदेश जीके और मध्य प्रदेश करंट अफेयर के सेक्शन में बहुत ही अच्छे नंबर लाएं। तो आप सभी लोगों से गुजारिश होगी यदि आपको वीडियो पसंद आई हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कीजिए, साथ ही आप अपने सुझाव भी हमें दे सकते हैं कि इस वीडियो में हम और क्या बेहतर करें ताकि आप लोगों को साथ में आपके दोस्तों आपके भाई बंधुओं को बहुत फ़ायदा पहुँचे। तो दोस्तों आप सभी लोगों का बहुत बहुत धन्यवाद।